Hello guys, welcome back to our YouTube channel the Adhiraj classes. स्वागत है आप सभी का फिर से Adhiraj Classes के यूट्यूब चैनल पर। और गाइस, एक छोटे से ब्रेक के बाद हम लोग मिल रहे हैं, क्योंकि इस ब्रेक की ज़रूरत काफ़ी समय से मैं महसूस कर रहा था। जैसे एक कंप्यूटर को अगर हम लगातार यूज़ करते हैं तो वो भी थोड़ा सा इनफेक्टिव हो जाता है। तो मुझे भी लग रहा था कि एक छोटा सा ब्रेक चाहिए, तो एक छोटा सा ब्रेक लिया, खुद को रिफ्रेश किया और फिर से वापस आए हैं दुगनी एनर्जी के साथ में। और आप सभी स्टूडेंट्स को भी सजेस्ट करना चाहूंगा कि आप लोग kvs prt के एक बड़े से टारगेट को चेस कर रहे हैं, तो आप लगातार तीन से चार घंटे की स्टडी लगातार मत कीजिए, उसमें छोटे-छोटे आप लोग भी ब्रेक लीजिए, इससे आपकी स्टडी बहुत इफेक्टिव होती है। अगर आपको म्यूजिक पसंद है तो म्यूजिक सुन लीजिए, अगर आप चाय पीना पसंद करते हैं तो चाय पीजिए, तो छोटा-छोटा आप लोग भी ब्रेक लीजिए। वर्क रेस्ट वर्क, ये बहुत ही इफेक्टिवली वर्क करता है। ठीक है जी, without wasting your much time चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। और आपको पता है ratio and proportion, ये हमारा टॉपिक चल रहा था maths का, इसके ऊपर हमारा फर्स्ट पार्ट हो चुका है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप उसे वहां से भी चेक कर सकते हैं। और हम जल्दी से शुरू करते हैं अपने सेकंड पार्ट को और लेते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन को। तो क्या पूछ रहे हैं आपसे क्वेश्चन में, if A is equal to B upon three and B is equal to C upon two, then A B C का क्या ratio होगा ये आपको बताना है। देखिए बिल्कुल सिंपल है, यहां पर हम क्या करेंगे, बी को अगर हम इधर लेके आते हैं तो हमें मिल जाता है ए अपॉन बी, क्या होगा वन अपॉन थ्री होगा, क्योंकि बी इसके अपॉन में आ गया। बी अपॉन सी क्या होगा, सी इसके अपॉन में आ जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका वन अपॉन टू। अब बिल्कुल सिंपल है, ए बी सी की ratio आप इजीली बना सकते हैं। मैंने आपको शॉर्टकट मेथड बताया था, ए बी सी कैसे निकालेंगे इसको, वन थ्री, ए बी का ratio क्या है वन थ्री, बी सी का ratio क्या है वन टू। अब देखिए ये जो आपके फिल इन द ब्लैंक्स बच गए ना, यहां पर हम फिल करेंगे, ये थ्री इधर भी शिफ्ट हो जाएगा, यहां भी थ्री आ जाएगा, ये वन इधर शिफ्ट हो जाएगा, यहां पर वन आ जाएगा। अब क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, वन की वन से हुई वन आ गया, थ्री की वन से हुई थ्री आ गया, थ्री की टू से हुई सिक्स आ गया। तो ratio क्या बना हमारा, one ratio three ratio six. ये कुछ कैंसिल भी नहीं होगा, सिंप्लीफाई भी नहीं होगा। So this is your final answer. तो दिया है आपको, yes, option D will be correct. समझ गए आप? चलिए समझ गए तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। क्या कह रहे हैं क्वेश्चन में, twelve pens and four pencil cost as much as three pens and nine pencil. Guys एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें क्या है, जस्ट लैंग्वेज का फर्क है, बाकी सब कुछ सेम है। तो देखिए क्या कह रहे हैं, twelve pens and four pencil, twelve pens plus four pencil, क्या कॉस्ट एज मच एज, इसकी कॉस्ट क्या है, as much as three pens and nine pencil. यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। ट्वेल्व पेन एंड फोर पेंसिल की जो कीमत है वो तीन पेन और नाइन पेंसिल के इक्वल है।
आगे क्या कह रहे हैं, what is the ratio of the cost of one pen to the cost of one pencil. एक पेन की एक पेंसिल के साथ जो भी कॉस्ट है उसका ratio आपको निकालना है। तो देखिए बिल्कुल सिंपल तरीके से इसको सॉल्व करते हैं। यहां पर आपके पेन गिवन है, तो 12 पेन में से 3 पेन को माइनस करेंगे, क्या बचेगा हमारे पास? हमारे पास बचेंगे 9 पेन। ठीक है जी, is equal to 9 pencil इधर है, यहां पर, यहां पर 4 पेंसिल है। 9 पेंसिल में से 4 पेंसिल को माइनस करते हैं, ये आता है आपका 5 पेंसिल। सेकंड स्टेप में भी किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब ratio निकालना है पेन का पेंसिल के साथ। तो देखिए पेन का पेंसिल के साथ ratio हमें बताना है। तो देखिए ये 5 एज इट इज यहां पे रहेगा, ये 9 इधर इसके अपॉन में चला जाएगा। तो पेन और पेंसिल का ratio आ गया five ratio nine. So the option C will be correct. तो सेकंड क्वेश्चन में कुछ नहीं है, लैंग्वेज को चेंज करते हैं और बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्वेश्चन में पूछा क्या है। सो जस्ट आपको जो कुछ भी गिवन है उसे मैथमेटिक्स फॉर्म में लिखते जाइए, आपका आंसर खुद पे खुद सॉल्व होके आ जाएगा। समझ गए आप? चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 3 पर। देखिए अब जितने भी क्वेश्चन रहेंगे आपके लैंग्वेज के क्वेश्चन रहेंगे, जितने आपके सैलरीज के क्वेश्चन रहते हैं, इस तरह के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। तो क्या पूछ रहे हैं थर्ड क्वेश्चन में, the number of workers in a factory is reduced in the ratio of ten ratio nine. तो देखिए कहने का क्या मतलब है, एक फैक्ट्री में जो भी वर्कर्स हैं उनको रिड्यूस किया गया है, और किस ratio में रिड्यूस किया है, अगर पहले 10 वर्कर्स काम कर रहे थे तो अभी कितने कर दिए हैं, अभी 9 कर दिए हैं। And the wages of each worker are increased in the ratio of four ratio five. लेकिन जो पर वर्कर है, पर ईच वर्कर जो है उसकी सैलरी को बढ़ा दिया गया है। कैसे? अगर उसकी सैलरी पहले 4 रुपए थी तो अब कितनी कर दी है, अब उसकी 5 कर दी है। समझ गए आप? पहले अगर 4 थी तो 5 कर दी है, लेकिन वर्कर्स की संख्या घटा दी है, पहले अगर 10 थे तो अब 9 कर दिए हैं। यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं है। चलिए आगे कह रहे हैं, if earlier the total wages were rupees 36,000, then what will be the total wages of all the workers afterwards. पहले, पहले की अगर हम बात करते हैं तो छत्तीस हजार रुपए टोटल सैलरी उनको दी जा रही थी सारे वर्कर्स को। टोटल वेजेस है ये, सारे जो वर्कर्स हैं उनको छत्तीस हजार रुपए दिए जा रहे थे, तो अब कितने देने पड़ेंगे ये आपको बताना है। तो देखिए इसे बिल्कुल सिंपल तरीके से आपको समझाता हूं एक लाइन में। ये बात कर रहे हैं बिफोर की और आफ्टर की, ठीक है जी। अगर हम बात करते हैं वर्कर्स की, ठीक है, तो पहले अगर 10 थे, अब कितने रह गए, अब रह गए आपके 9। सैलरी की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, पर वर्कर की सैलरी की, तो पहले 4 थी और अब कितनी है, अब 5 हो गई है।
अब अगर हम इनकी मल्टीप्लाई कर देते हैं, वर्कर्स की अगर सैलरी से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या निकलेगी? हमारे पास निकलेगी टोटल वेजेस जो हमें गिवन है। देखिए दस चौक चालीस, नौ पंजे पैंतालीस, ये हमारा RATIO निकल के आ गया। और ये हमें गिवन है फोर्टी RATIO फोर्टी फाइव। इसमें हमें गिवन है कि पहले जो टोटल सैलरी थी वो छत्तीस हजार रुपये थी। हमें क्या निकालना है? हमें बाद की निकालनी है, आफ्टर की। ये जो नीचे वाली लाइन है ये आफ्टर वाली है। मैं मान लेता हूं एक्स होगी, तो देखिए हमें यहां से पता चल जाएगा। एक जीरो से आपकी एक जीरो कट गई, चार से इसको कैंसिल कर दीजिए, ये आ गया आपका 900। 900 के आप 45 से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा? ये आएगा आपका 40500। बिल्कुल सिंपल है। सो कौन सा सही होगा? Option A will be correct. समझ गया? तो बिफोर एंड आफ्टर का कॉन्सेप्ट यहां पे यूज किया है। यहां पर वर्कर्स की संख्या को घटा दिया और उनकी जो सैलरी है उसको बढ़ा दिया है। तो आपसे टोटल वेजेस आपसे पूछी थी जो हमने निकाल दी, तो ऑप्शन यहां पे सही हो जाएगा। समझ गए आप? चलिए जल्दी से चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फोर पे। गाइज अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज लाइक जरूर किया करो और कमेंट करके जरूर बताया करो, आपका फीडबैक हमें बहुत अच्छा लगता है। ठीक है जी। चलिए फोर्थ क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करते हैं तो क्या पूछ रहे हैं क्वेश्चन में, the ratio of the speeds of three cars is three ratio ten ratio twelve. जो तीन कार हैं उनकी स्पीड आपको दी गई है three ratio ten ratio twelve. What will be the ratio of the time taken by them to cover a certain distance? इन तीनों के द्वारा कितना टाइम लिया जाएगा एक सर्टेन डिस्टेंस को कवर करने में, उसकी RATIO आपको बतानी है। तो देखिए बिल्कुल सिंपल है, इस तरह का क्वेश्चन मैंने आपको फर्स्ट पार्ट में भी कराया था और फर्स्ट पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप उसे वहां से जरूर चेक कर लेना और उसके सारे क्वेश्चंस भी आप खुद सॉल्व करके देखना। तो इस क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करते हैं, इसमें आपको स्पीड गिवन है और स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में टाइम, दूरी बटे में समय। और अगर मैं टाइम का फॉर्मूला निकालता हूं यहां से तो वो क्या आएगा, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं है। अब देखिए हमें तीन कार की स्पीड दी गई है और एक सर्टेन डिस्टेंस को कवर करने के लिए कहा गया है। तो मैं मान लेता हूं कोई जो डिस्टेंस है वो वन है। आप कुछ भी मान सकते हैं, आप हंड्रेड भी मान सकते हैं, लेकिन जब आप उसे सिंप्लीफाई करेंगे, RATIO में रखेंगे तो वो ऑलरेडी वन हो जाएगा। तो मैंने इसलिए इसे वन मान लिया है। तो देखिए फर्स्ट कार का अगर मैं टाइम निकालता हूं तो वो क्या होगा, वन अपॉन में स्पीड, स्पीड कितनी है थ्री। ये हमारा फर्स्ट कार का टाइम आ गया वन अपॉन में थ्री। अब सेकंड कार का क्या होगा, वन अपॉन में टेन। थर्ड कार का क्या होगा, वन अपॉन में ट्वेल्व। वन क्या है, वन जो हमने डिस्टेंस मानी है, वन कुछ भी हो सकता है, वन किलोमीटर, वन माइल्स, कुछ भी आप मान सकते हैं। तो देखिए हमारे पास तीनों का टाइम निकल के आ गया है, one upon three, one upon ten, one upon twelve. अब बस इन्हें रख दीजिए RATIO के फॉर्मेट में, one upon three ratio one upon ten ratio one upon twelve. आ गया आपका आंसर, लेकिन आपको आंसर तो इस फॉर्मेट में दिया ही नहीं है, तो इसे हमें सिंप्लीफाई करना होगा। तो सिंप्लीफाई कैसे करते हैं, मैंने आपको बताया था, थ्री, टेन एंड ट्वेल्व, इनका क्या ले लीजिए आप, एलसीएम ले लीजिए। थ्री, टेन, ट्वेल्व, इनका एलसीएम क्या आएगा, ये आएगा आपका सिक्सटी। तो सिक्सटी की सब जगह मल्टीप्लाई कर दो ऊपर, भाई देखो कोई फर्क नहीं पड़ता, हम सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं क्योंकि सिक्सटी कैंसिल हो जाएगा। तो देखिए यहां से आपका सिंप्लीफाई हो जाता है, सिक्सटी को थ्री से डिवाइड करेंगे ट्वेंटी आ गया, सिक्सटी को टेन से डिवाइड करेंगे सिक्स आ गया, सिक्सटी को ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे फाइव आ गया। तो यहां से आपकी एग्जैक्ट RATIO निकल के आ जाती है twenty ratio six ratio five. कौन सा सही होगा? Option D will be correct. समझ गए आप? चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फाइव पे। गाइज एक चीज और, जो भी क्वेश्चंस मैं कराता हूं तो कॉपी पेन अपने साथ में लेके बैठिए और क्वेश्चंस को खुद सॉल्व करके देखिए, इससे आपकी प्रैक्टिस होगी। और प्रैक्टिस के लिए मैंने आपको बताया था कोई भी बुक ले लीजिए और जो भी आपके सिलेबस में टॉपिक्स गिवन है उनको प्रैक्टिस कीजिए। ठीक है जी, चलिए फिफ्थ क्वेश्चन पे आ गए हम। क्या पूछ रहे हैं आपसे, income of A is ten percent more than that of B. A की जो इनकम है वो बी से टेन परसेंट ज्यादा है। तो देखिए इसे मैं यहां पे लिख देता हूं maths की फॉर्म में, ए की इनकम बी से टेन परसेंट ज्यादा है, तो मैं मान लेता हूं बी की इनकम सौ रुपए है, तो ए की कितनी होगी भाई, ए की होगी एक सौ दस रुपए, क्योंकि टेन परसेंट ज्यादा। हंड्रेड का टेन परसेंट होगा दस रुपए, तो सौ जमा दस यानी एक सौ दस रुपए ए की इनकम हो गई। आगे क्या कह रहे हैं, income of B is twenty percent less than that of C. यहां पर एक व्यक्ति और आ गया है सी। क्या कह रहे हैं, जो बी की इनकम है वो सी से बीस परसेंट कम है, यानी कि अगर सी की इनकम हंड्रेड रुपीज है तो बी की इनकम कितनी है, बीस परसेंट कम कर दीजिए, तो ये होगी आपकी एटी रुपीज कम है। आपको बताना है what is the ratio of income of A B and C. A B C तीनों की इनकम का RATIO क्या होगा। तो बिल्कुल जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन में मेथड यूज किया था सेम मेथड हम लोग यूज करेंगे। इस हंड्रेड को हम यहां पे लिख देंगे, इस एट्टी को हम इधर लिख देंगे। ठीक है जी, इनकी मल्टीप्लाई करके हम इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। और एक तरीका और है, यहां पर सभी में एक एक जीरो आ रही है तो सब में से एक एक जीरो हटा दीजिए, आपके लिए थोड़ा सा सिंपल हो जाएगा। ठीक है जी, जैसे सिंप्लीफाई हम लोग करते हैं। अब इलेवन की एट से मल्टीप्लाई करेंगे एटी एट, टेन की एट से करेंगे एटी, टेन की टेन से करेंगे हंड्रेड। अब इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, ये किससे कैंसिल हो जाएगा, आपका फोर से कैंसिल हो जाएगा। एटी एट को फोर से डिवाइड करेंगे, ये आ जाएगा आपका ट्वेंटी टू, ये आ जाएगा आपका ट्वेंटी और ये आ जाएगा आपका twenty five. So this is your final ratio. Given है आपको, बिल्कुल गिवन है। So option B will be correct. ठीक है जी, समझ गए आप, ये बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है और बहुत पूछे जाते हैं इस तरह के एग्जाम में। चलिए अब हम लोग आ गए हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्या पूछ रहे हैं आपसे, the ratio of income of A and B is five ratio three. A और बी की जो इनकम है वो आपको गिवन है five ratio three and ratio of their expenditure is nine ratio five. उनके जो एक्सपेंडिचर का RATIO है वो भी आपको गिवन है नाइन ratio फाइव।
If their savings are 2600 and 1800 respectively, then their income is respectively. आपको बतानी है उनकी इनकम कितनी होगी। तो देखिए, जो भी आपकी इनकम होती है उसमें दो तरह की ही चीजें होती हैं, वो या तो आपकी सेविंग्स होंगी या फिर आपके एक्सपेंडिचर्स होंगे। या तो आप पैसे को सेव करेंगे या फिर आप उसे खर्च करेंगे। तो इस क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें ए और बी की इनकम का RATIO आपको यहां पर गिवन है फाइव RATIO थ्री। ये सारी चीज मैं हटा रहा हूं, तो मैं मान लेता हूं इनकी जो इनकम का RATIO होगा ए और बी का वो होगा five x and three x. यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं है, मैंने इनकी इनकम को मान लिया है, ठीक है। अब यहां पर ध्यान दीजिए, हमें इनकी सेविंग्स गिवन है। अगर इनकी इनकम में से मैं इनकी सेविंग्स को माइनस कर देता हूं, ठीक है, ए की जो सेविंग है वो है आपकी 2600, बी की जो सेविंग है वो है आपकी 1800। अगर मैं इनकी सेविंग्स को माइनस कर देता हूं तो हमारे पास क्या बचेगा, हमारे पास बचेंगे इनके खर्चे, क्योंकि मैंने बताया था इनकम दो चीजों से मिलकर बनती है, सेविंग से और एक्सपेंडिचर से। तो इनकी एक्सपेंडिचर का RATIO हमें गिवन है नाइन RATIO फाइव। समझ गए? तो यहां तक अगर किसी को कोई डाउट नहीं है तो आगे बढ़ते हैं। इनकी इनकम हमें गिवन थी, हमने इनकी सेविंग माइनस कर दी, इनका एक्सपेंडिचर निकलता है, दोनों को अपॉन में रखते हैं तो इनकी RATIO हमें गिवन है नाइन RATIO फाइव। अब कुछ नहीं है, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। यहां पर क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगी, 5 की 5 से मल्टीप्लाई होगी तो ये हो जाएगा 25, 9 की 3 से होगी ये होगा आपका 27, तो 27 में से 25 गए, ये बचे आपके 2x, ठीक है। 2600 की 5 से मल्टीप्लाई करेंगे यह आएगा आपका 13,000, 1800 की 9 से मल्टीप्लाई करेंगे यह आएगा आपका 16,200, 16,200 में से माइनस करने हैं हमें 13,000, तो ये कितना आएगा आपका, ये आएगा आपका 3200। टू एक्स की वैल्यू आई है, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, ये आ गई आपकी 1600 रुपये, ठीक है। हमसे पूछा क्या है, हमसे पूछिए उनकी इनकम, एग्जैक्ट इनकम पूछी है। तो देखो हमें एक्स की वैल्यू पता चल गई, तो ए की इनकम कितनी होगी फाइव एक्स, फाइव की मल्टीप्लाई कर दो 1600 से, कितनी आ गई उसकी, सोलह पंजे अस्सी, यानी आठ हजार रुपये आ गई। सो आठ हजार ए की इनकम कहीं पर गिवन नहीं है, सिर्फ ऑप्शन डी में ही गिवन है। तो बी की इनकम निकालने की आपको जरूरत ही नहीं है, ठीक है। फिर भी अगर आप सॉल्व करना चाहते हैं तो थ्री एक्स है, थ्री की मल्टीप्लाई करेंगे आप 1600 से, ये आएगी आपकी 4800। So option D will be correct. समझ गए आप? आपने भी जब सॉल्व किया होगा आई थिंक सेम आंसर आया होगा हमारा। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 7 पे। क्या पूछ रहे हैं क्वेश्चन में, the ratio of the ages of a father and his son is four ratio one. एक फादर और उसके सन की एज का RATIO हमें गिवन है फोर RATIO वन, ये प्रेजेंट एज की हम बात कर रहे हैं। And the product of their ages is 196, और उनकी जो एजेस की जो मल्टीप्लाई अगर हम करते हैं, प्रोडक्ट करते हैं, वो आता है हमारे पास 196। आगे क्या कह रहे हैं, what will be the ratio of their ages after 5 years. 5 साल के बाद उनकी एजेस का RATIO क्या होगा ये आपको बताना है। तो देखिए हमें यहां पर इनकी एजेस का RATIO दिया है फोर RATIO वन, तो मैं मान लेता हूं फादर की एज होगी फोर एक्स और उनके बेटे की आयु होगी एक्स, ठीक है, एक्स से मल्टीप्लाई हमने कर दी दोनों तरफ। अब हमें एक बात और बोली है, उनकी जो एज है, उनका प्रोडक्ट जो है, उनकी आयु का गुणनफल कितना है, 196 है। तो मैं अगर इन दोनों की मल्टीप्लाई करता हूं इनकी एजेस की, ये आता है हमारे पास 196 और यहां से मल्टीप्लाई करते हैं four x square is equal to one ninety six. तो यहां से आप x की वैल्यू निकालिए, 4 यहां पर डिवाइड में चला जाएगा, इसको डिवाइड कर दीजिए, यहां पर आएगा 49, तो x की वैल्यू कितनी आ गई, ये स्क्वायर इधर चला जाएगा रूट में, तो x की वैल्यू आ गई रूट फोर्टी नाइन क्या होगा, ये आ गया आपका 7। अब x की वैल्यू अगर 7 आ गई है तो इनकी एजेस, इनकी प्रेजेंट एज निकाल लीजिए। कैसे निकालेंगे, 4x और x है, यानी कि इनकी एजेस होगी सात चौक अट्ठाईस और इसकी कितनी होगी, इसकी होगी 7। हमसे पूछा है इनकी 5 साल के बाद जो एज का RATIO है ये हमें बताना है, तो दोनों में 5 प्लस कर दीजिए, कर देते हैं 5 को प्लस, 28 प्लस 5 ये कितना हो गया, ये हो गया आपका 33, 7 प्लस 5 ये हो गया आपका 12। अब 33 एंड 12 ये किससे कैंसिल होंगे, 3 से कैंसिल हो जाएंगे, ये हो गया आपका 11 पे कैंसिल, ये हो गया आपका 4 पे कैंसिल। तो क्या आया हमारे पास, 11 ratio four, so option C will be correct. समझ गए आप, सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल आसान से क्वेश्चन है, हर बच्चा कर सकता है इनको सॉल्व। ठीक है जी, चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 8 पे। गाइस क्वेश्चन नंबर 8 आपका एलिगेशन मेथड के ऊपर बेस है, इसे मिक्सचर मेथड भी कहते हैं। क्या होता है इसको थोड़ा सा समझ लीजिए, ये मैंने आपको profit and loss में भी बताया था। मान लीजिए ए एंड बी कोई दो चीजें हैं, मान लीजिए ए मिल्क है और बी आपका वाटर है, इनका प्राइस भी हम मान लेते हैं। मान लीजिए मिल्क आपका 50 रुपीज पर लीटर है और वाटर तो पता ही है आपको वो 0 रुपीज होगा, वो फ्री होता है। आप इसको किस RATIO में मिक्स करेंगे, आप इसे किस RATIO में मिक्स करेंगे ताकि जो नया मिक्सचर तैयार हो, जिसे हम कह सकते हैं सी, उसका जो प्राइस हो जाए वो 40 रुपीज पर लीटर हो जाए। तो इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। इनके लिए सबसे बेस्ट मेथड है आपका एलिगेशन मेथड। अब क्वेश्चन के थ्रू इसको समझते हैं। क्या कह रहे हैं आपसे, in what ratio should wheat costing rupees fifteen rupees fifty per KG. एक वीट है जिसका प्राइस आपको गिवन है fifteen rupees fifty per KG, be mixed with wheat at rupees six rupees fifty per KG. एक कोई दूसरा वीट है जिसे हम कह सकते हैं बी, उसका प्राइस आपको गिवन है सिक्स रुपीज फिफ्टी पैसे। यानी कि एक महंगा गेहूं है और एक सस्ता गेहूं है, इन दोनों को आप किस RATIO में मिक्स करेंगे कि जो नया मिक्सचर तैयार हो वो कितना हो जाए, उसका प्राइस वो नाइन रुपीज फिफ्टी पैसे हो जाए। यानी कि अगर हम इन दोनों को मिक्स करते हैं तो एक नया मिक्सचर तैयार होता है और उसका प्राइस क्या हो जाए, वो नाइन रुपीज फिफ्टी पैसे हो जाए। ये मिक्सचर है आपका सी। तो सबसे बेस्ट मेथड आपको बता दिया एलिगेशन मेथड है। कैसे यूज करते हैं इसको, हमें कुछ नहीं करना है, हम माइनस करेंगे।
कैसे करते हैं हम इससे सॉल्व? ए में से सी को माइनस कर लीजिए, बी में से सी को माइनस कर लीजिए। ए में से अगर हम सी को माइनस करते हैं तो क्या आएगा आपके पास? 15 में से 9 को माइनस करेंगे 6 आएगा। अब सी में से बी को माइनस कर लीजिए, बड़े में से छोटे को माइनस करना है, तो 9 में से अगर हम 6 को माइनस करते हैं यह आएगा आपका 3, 3 Ratio 6। तो 3 और 6 को हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं, 3 से कैंसिल हो जाएंगे ये, ये आ गया आपका 1 ratio 2। So option A will be correct. समझ गए आप? एलिगेशन मेथड, मिक्सचर मेथड सबसे बेस्ट मेथड है इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। ठीक है जी, चलिए नाइन्थ क्वेश्चन पे आ गए हम अपने। क्या पूछ रहे हैं आपसे क्वेश्चन में? In two mixture A and B of gold and copper. A और बी दो मिक्सचर हैं जिनमें क्या है, गोल्ड एंड कॉपर है दोनों में। These metals are in the ratio of seven ratio two and seven ratio eleven respectively. अब इस चीज को समझ लीजिए, यानी कि ए में गोल्ड कितना है, 7 है, और कॉपर कितना है, वो 2 है। बी में गोल्ड कितना है, बी में गोल्ड है 7 और बी में कॉपर कितना है, वो है आपका 11। ये चीज समझ गए आप? आगे आपसे कह रहे हैं mixing equal amounts of both the mixture to form mixture C. इन दोनों को सेम अमाउंट में मिलाया गया और एक नया मिक्सचर तैयार किया गया, मिक्सचर सी। आपको बताना है what is the ratio of gold and copper in C. Gold और कॉपर का सी में क्या Ratio होगा ये आपको बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन को मैं आपको दो तरीके से सॉल्व करना बता सकता हूं, फर्स्ट मेथड और सेकंड मेथड। तो सबसे पहले फर्स्ट मेथड समझ लीजिए। फर्स्ट मेथड आप सभी को आसान लगेगा लेकिन थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होगा। सेकंड मेथड आपका थोड़ा सा टाइम कम लेगा लेकिन थोड़ा सा उसको ध्यान से समझना। तो पहले फर्स्ट मेथड आपको समझा देता हूं। देखिए जो चीज हमें दी है हम उन्हें वैसे ही लिखने वाले हैं। ए और बी दो मिक्सचर हैं और उसमें क्या क्या है, उसमें आपका एक गोल्ड है और एक आपका कॉपर है। ए में गोल्ड कितना है, ए में गोल्ड है सेवन अपॉन में नाइन, यहां से मैंने निकाला है सेवन अपॉन में नाइन। और कॉपर कितना होगा, वो होगा आपका टू अपॉन में नाइन। इन दोनों को प्लस करेंगे सेवन प्लस टू नाइन, तभी आपका नाइन आया है। बी की अगर हम बात करते हैं, बी में गोल्ड कितना है सेवन अपॉन में इलेवन और सेवन कितना हो गया एटीन। बी में कॉपर कितना है, वो है आपका इलेवन अपॉन में एटीन। यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं है। अब आपको क्या बताया है, इन दोनों को हमने ए और बी को इक्वल अमाउंट में मिक्स किया है। ए और बी को हमने इक्वल अमाउंट में मिक्स किया है, यानी कि अगर हमने एक किलो ए का मिक्सचर लिया है तो बी का भी हमने एक किलो ही लिया है। अब इन दोनों को मिक्स किया गया है, ए और बी को मिक्स किया गया है, ठीक है जी। तो मैं यहां पे प्लस का साइन लगा दिया, एक नया मिक्सचर तैयार किया गया मिक्सचर सी। तो देखिए इनको सिर्फ हमें प्लस करना है और Ratio में हम रख देंगे। तो देखिए यहां पर 18 है, ठीक है, तो एलसीएम लेते हैं तो यहां पर भी 18 आएगा। तो इसको अगर सिंप्लीफाई करते हैं तो ये आएगा आपका सात दूनी चौदह और चौदह और सात इक्कीस बटे अट्ठारह आ गया।
और यहाँ पर अगर मैं सिंप्लीफाई करता हूँ, ये आ गया आपका चार ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह बटे में अट्ठारह, यानी कि मिक्सचर सी में इतना गोल्ड होगा और इतना आपका कॉपर होगा। इनका हमसे RATIO ही तो पूछा है, तो RATIO निकाल दो। भाई देखो 18 से आपका 18 कैंसिल हो गया, 21 और 15 ये किससे कैंसिल होंगे, ये आपके 3 से कैंसिल हो जाएंगे, तो ये आ गया आपका 7, ये आ गया आपका 5। तो कौन सा सही हो गया? Option C will be correct, seven ratio five. अब यहां पर एक चीज ध्यान से समझ लेना, यहां पर हमें बोला था कि इनका हमने इक्वल RATIO लिया है, यानी कि जितना हमने मिक्सचर ए लिया है उतना ही हमने बी लिया है। मान लो अगर ये कहते कि ए और बी को हमने टू RATIO थ्री में लिया है, यहां पर अगर ये बोल देते कि मिक्सिंग इक्वल अमाउंट ना कह के कि इन दोनों को हमने टू RATIO थ्री में मिक्स किया है, तब हम क्या करते, तब हम ए की जो मल्टीप्लाई करते वो करते 2 से और बी की मल्टीप्लाई करते यहां पर 3 से, अगर वो ऐसा कहता। यहां पर कहा है कि दोनों इक्वल अमाउंट में लिए हैं, तो भाई आप एक से मल्टीप्लाई करके कोई फायदा नहीं है, सेम ही रहने वाला है सब तरफ, तो इसलिए हमने एक की मल्टीप्लाई कहीं करके आपको नहीं दिखाई है। लेकिन हाँ, अगर ये कुछ इस तरह की बात कहते हैं तो यहां पर ये वैल्यूज चेंज हो जाती हैं, समझ गया। तो सी आंसर यहां पर आ गया है। अब अपना सेकंड मेथड समझ लो। सेकंड मेथड ध्यान से समझना, जो क्वेश्चन नंबर 8 में हमने एलिगेशन मेथड यूज किया है उससे ही आपको आंसर बताऊंगा। कैसे एलिगेशन मेथड ही हम यहां पे यूज करेंगे। ए और बी मैंने यहां पे लिख लिया। देखिए सिर्फ गोल्ड से निकालते हैं। यहां पर गोल्ड कितना होगा ए में, ए में गोल्ड है आपका सेवन अपॉन में नाइन, बी में गोल्ड कितना होगा, वो होगा आपका सेवन अपॉन में एटीन। देखिए यहां पे, ठीक है जी, यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं है। इन दोनों को तैयार करके एक नया मिक्सचर बनाया गया, मिक्सचर सी। ये आपका मिक्सचर सी हो गया, यही आपका एलिगेशन मेथड है। अभी तक हम यही तो करते थे कि ए और बी आपको दिया है, मिक्सचर सी आपको दिया होता था और हमें इससे पूछा जाता था कि आप इसे किस RATIO में मिक्स करेंगे। तो RATIO आपको बताइए, आप इसे इक्वली मिक्स करेंगे, यानी कि वन RATIO वन ये आपको दिया है। अब हमें ये वाला प्राइस नहीं दिया, यहां पर जहां पे मैं मार्क कर रहा हूं, मैं मान लेता हूं ये एक्स होगा, ठीक है जी। अब एलिगेशन मेथड में हमने किया क्या था उसको रिमाइंड कीजिए। हमने यहां पर माइनस किया था और यहां पर माइनस किया था, यही तो किया था हमने। तो सेम चीज मैं यहां पे करता हूं, seven upon nine minus x is equal to x minus seven upon में एटीन, ठीक है। एक बार इसको माइनस कर दिया, एक बार इसको माइनस कर दिया। अब इस चीज को यहां पे ध्यान देना, मैंने इसमें से एक्स को माइनस किया है, फिर एक्स में से इसको माइनस किया है। सेम चीज हम एलिगेशन मेथड में करते आए हैं। अब आप कहेंगे सर आपने इनको इक्वल में क्यों रखा? भाई हमें यहां पे बोला है ये वन RATIO वन है। अगर ये ये कहते कि टू RATIO वन, तो हम क्या करते, यहां पे टू की मल्टीप्लाई करते, यहां पे वन की करते। ये अगर कहते ये टू RATIO थ्री में इसको मिक्स किया है, तो हम यहां टू की करते, यहां पे थ्री की करते। यहां पे हमें सिर्फ वन RATIO वन बोला है, तो मैंने इसे एज इट इज रख दिया है, ठीक है जी। अब सिंपली इसको सॉल्व करके यहां पर आप एक्स की वैल्यू निकाल लीजिए। तो देखिए एक्स और एक्स, ये माइनस का एक्स इधर जाके हो जाएगा आपका प्लस का एक्स, यानी कि ये हो जाएगा आपका टू एक्स।
सेवन अपॉन नाइन, ये माइनस का सेवन अपॉन एटीन इधर जाके हो जाएगा प्लस का। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये आएगा आपका इक्कीस बटे में अट्ठारह। इसको जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो इस दो को हम यहां से हटा देते हैं, ये चला जाएगा इधर मल्टीप्लाई में, तो x की वैल्यू आ गई आपकी इक्कीस बटे में छत्तीस। यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं है। अब ध्यान से समझना, मैंने यहां पर भी गोल्ड लिया था, यहां पर भी गोल्ड लिया था। सो जो मिक्सचर सी है उसमें मुझे गोल्ड पता चल गया इक्कीस बटे में छत्तीस होगा, यानी कि मिक्सचर सी में अगर 21 गोल्ड है तो कॉपर कितना होगा, 36 में से 21 को माइनस करेंगे, ये आ गया आपका 15। तो मिक्सचर सी का हमें RATIO मिल गया, मिक्सचर सी में 21 आपका गोल्ड होगा और 15 आपका कॉपर होगा। आप इसे सिंप्लीफाई करेंगे, सेवन RATIO फाइव आपका आंसर आ गया। तो जो भी मेथड आपको सही लगता है आप उससे सॉल्व कीजिए, मेरे अकॉर्डिंगली दोनों ही बढ़िया हैं। ठीक, आप जिससे प्रैक्टिस कर लोगे आप उससे कम टाइम में सॉल्व कर लोगे। ठीक है जी, चलिए चलते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 10 पे। क्या पूछ रहे हैं आपसे क्वेश्चन में, ये एक अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से समझना है इस क्वेश्चन को। If 20% of one number is added to another number, यानी कि किसी नंबर का अगर 20% ऐड किया जाता है दूसरी नंबर में, then this number is increased by 50%, ये नंबर 50% बढ़ जाती है। Then what is the ratio of these numbers, इन दोनों ही नंबर का क्या RATIO है ये आपको बताना है। हिंदी वाले समझिए इस क्वेश्चन को। यदि एक संख्या का 20% दूसरी संख्या में जोड़ दिया जाता है तो इस संख्या में 50% की वृद्धि हो जाती है। इन संख्याओं में क्या अनुपात है? यहां पर सिर्फ और सिर्फ लैंग्वेज का खेल है। अगर x का जो 20% है, x का जो 20% है, अगर वो दूसरी नंबर में जोड़ा जाता है तो वो नंबर अपनी नंबर का 50% बढ़ जाती है। तो मैं कह सकता हूं कि x का जो 20% है वो y के 50% के इक्वल है। तो यहां से RATIO निकाल लीजिए, x अपॉन y का RATIO क्या हो गया, ये आ गया आपका 50 अपॉन में 20, यानी कि 5 अपॉन में 2, यानी 5 ratio 2। It means option C will be correct. सिर्फ और सिर्फ लैंग्वेज का खेल है। अगर क्वेश्चन समझना है तो क्वेश्चन को एक से ज्यादा बार पढ़ो, आप समझ जाओगे कि क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। तो गाइज ये थे आज के आपके टोटल 10 क्वेश्चन। आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। एलिगेशन मेथड जरूर कर लेना क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एक जब कहते हैं ना एक अच्छे लेवल का पेपर आता है तो आपको एलिगेशन मेथड के क्वेश्चन उसमें मिलेंगे। ठीक है जी, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कर दीजिए और कमेंट करके जरूर बताइए। Thank you so much guys.